अब कम टू अब लेक्च्चर सम् डूस और दू नॉट्स इंट्रिव्यू यह बहुत ही मोटी मोटी बाते हैं जो गलतियां आपने बिल्कुल नहीं करनी है मेरा टास्क यह जैसे मैंने कल भी बोला था कि हमें ऐसी कोई गलतिया नहीं करनी है इतने कम टाइम में कि वह ब्लेंडर कॉंसिटूट करें और बहुत ध्यान से त्यारी करनी है जो मैंने कल बाते बताए थी बहुत इंपॉर्टन्ट है जो उसको समझेगा उसको इंप्लिमें पहली बात सबसे इंपॉर्डन बात है यह है डोंट गैस डैस नहीं करना आपको बिल्कुल आपको क्वेश्टन का अंसर नहीं आता सिंप्ली से सर पाड़न मी आ एम नाट अवेर अवेर अवाट इस या आई अन एबल टो रिकॉल लेकिन डोंट ट्राइट गैस आई थिंक आप से पूछा गया कि अगर आपको पता भी है जी कि एट सेवंटी नाइन थी टूजन इलेवन सेंस में तिल यू से आई थिंक सर एट सेवंटी नहीं तो इत विल भी टेकन आज गैस को कहेंगे गैस मार रहे हो कि पक्का पता है आपको अगर आपने भोलना ही है आंसर गल कि गैस करना ज्यादा कि प्रॉब्लमेटिक है कि इंसेड़ गिविंग राइट रॉंग आंसर तो गैस नहीं करना है आप से पूछा जो आपको लगता है कि यह आपको आना चाहिए मैं थोड़ी सी अडिशनल बाते बताऊंगा यहां पर डिप्लमेटिक कैसे इंट्री को है हैंडल करना है हैंडलिंग टेक्निक्स आप से पूछ लिया कि सेक्स रिशो कितनी है जी और आपको सब्सक्राइब याद नहीं आ रहा एक्जांपल ले ले हूं मैं आपको याद नहीं आ रहा तो कैसे आपको होगे कि मेरे को नहीं आता वोड़ एनिवर लाइक ट्राइट कोई करना चाहेगा कि किस टेक्निक से आप बाहर निकलोगे अप मिनिम्मम डेमेज के साथ और वाइस देखो पता होना चाहिए अगर मैं कहूं कि वट इस परसेंटेज ऑफ अग्रिगल्चर तो इस्टेट जीडिप तो यह आपको नहीं पता फिगर आप के अपता होना चाहिए अपोज नहीं पता कैसे निकलोगे बहार हो यू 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 रहाग तो आई अनिबड यू अनिबड यू यू रहाग तो ट्राइगा आपको सोचो यार गरभण नियुक्त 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 अगर आपको एक आदी बार भी आपके इंट्रू में यूज हो गया यह आप अपने आप कम से कम दस नंबर बचा लोगे अपने और ऐसा हो सकता है इट कन हैपन इंटर्विव इस ना इस वह गया है कि तो कैस हो गया है कि दो गया है देखो मैं आच लोगा अन्सर करता हूं चोटा साब देखो और अचलो करो ट्राइए करो गुट गुट बोलो शाबश्य अब यह होगा गेड़ यह और ज्यादा डेमेजिंग है कि आप चलाग बने कोशिच कर रहे हो और यह यूपीएसी में भी और स्टेट में भी और ज्यादा डेमेजिंग रहादा रही है ऐसा नहीं बोलना कभी भी अ आले ज्क्रकाब मैं आंसर करने कोशिच करता हूँ देखिए मैं आंसर कैसे करूंगा सर् हर्याना is suffering with a problem of low sex ratio and it is quite low we rank lowest in त्रेट ओर सिक्विट सार्याना रहा यह और थार्याना चल बन्सक्कि堂र का मैं डेक्वाट कैसा लगा आपको निकल गए बीच में थोड़ा बहुत minimum damage से आप जब भी ऐसा कोई आपको सामने आए उसके बारे में कुछ बताओ और निकल आओ और क्या इलाज है हमारे पास अग्रिकल्चर का है सर कॉंट्रिबूशन अग्रिकल्चर तो स्टेट जीडिपी इस लोएस्ट अमंग इंडस्ट्री और सर्वी सेक्टर इस इस इसको परफेक्ट्ली गूड आंसर माने जाता है इसको एक ब्यूर्यक्रेटिक क्वालिटी माने जाती है कि आपने एक इंसान के ध्यान को भटका दिया जो अगला कोस्टन था उससे डावेट कर दिया इसके पीछे डाटा क पाता है आपको उसके पीछ है यह रिकॉर्डिंग आपके पास अवेलिबल रहेगी रिकॉर्डिंग के सुन सकते हो बात यह हम कहेंगे सर की दे कॉंट्रिबूशन ऑफ अग्रिकुल्टर टू स्टेट जीटिपी यह तो सबको पता ही होता है कि सबसे कम अग्रिकुल्टर टू स्टेट जीटिपी जीटिपी इस लोएस्ट अमंग थी सेक्टर एंड फॉर्ड सर्वी सेक्टर इस पता होना चाहिए यह उसके बारे में कुछ पता है आपको तो उतनक बता के आप एग्जेट मार लो और इससे आपका डैमेज मिनिमुम होगा और स अपने बनाया नहीं हुआ तो डों ट्राइट तू टू टू गैस या आप ऐसा कहीं कुछ पीनिम्ट बोल जाओ जिससे आपको डैमेज हो जाए ऐसा नहीं आपको करना चाहिए आप यतना कोई भी इस्व है जिस पर आपका अपीनिन नहीं है बिलकुल आप कह सकते हो कि सर I have I don't have enough information on this particular subject to give former opinion on it it is better to say no rather than give a controversial opinion आप ना ओपिनियन दियें वो बेटर है रदर दें गिविंगा रॉंग उपिनियन तो डूंट गैस दिस इस फिर्स्ट और फोर मोस्ट इंपॉर्टन थिंग इन स्टेट सिविल सर्विसेश किया आपके नंबर कटते चले जाएंगे कटते चले जाएंगे घबराना नहीं है आप से 5 FACCAL QUESTION पोछें नहीं आते तो तो नहीं आता तो आपको आगे चलना है उसको मुखा देना है कि और Question पोछें रदर देन हम उसी पे घूमते रहें question पे इसी is the first thing second second is कई बार होता क्या है कि question आप से पुछा गया है but and you know the answer and we tend to immediately answer ये अगेन बहुत एक important point है जिससे आपके number vary हो सकते है कि don't immediately answer फोड़ा सा पॉस लेना है दो सेक्रिंड तीम सेक्रिंड चार्ड सेक्रिंड का पॉस लेना है फिर answer करना है for example आप से पुछा गया what is the sex ratio आपको पता है 879 कि according to 2011 census it is 879 support पता है आपको तब भी थोड़ा सा पॉस लेना है according to 2011 census it is 879 and according to the recent estimates it has been upgraded to 926 but still census 2021 is to be conducted पॉस तीन चार पांच सेक्ड का पॉस लेने में कोई हम नहीं है और अच्छा लगेगा वह उससे क्या है कि आपके ना continuity बनी रेगी question answer में कई कुछ कई ऐसे questions आएंगे जिसका answer आपको नहीं पता उसमें आप naturally pause लोगे होगा कि कुछ answers में आप बिल्कुल पॉसमें ले रहे है कुछ आंसर में पॉसमें ले रहे हो और लगेगा आपके थोड़ी से ने continuity लेगने चाहिए आंसर में वह अच्छा एक presentation देता है तो गिव पॉस बिफोर स्टार्टिंगे आंसर इस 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 अब थर्द सिंग इस अगें डोंट सिट इप नॉट आस्टू एक आप इंटर करते हैं आप चेर के पास जाते हैं तोंट लुक अट चेर की तरफ द लेकिन जब तक बैठने के लिए कहा ना जाए बैठना नहीं है और अगर आपने यह पूछ लिए फिर तो बहुत ही एक डेमिजिंग चीज हो जाती है में तो कभी कहना ही नहीं है कि अधर नहीं भी बहुत है अगर बहुत है अपनी देखिया लेकिन जब बैठने की बात हो नेवर आस्क में अगर आपके अंदर टेंशी बोलने की तो आपको उसको कंट्रोल करने हैं है टेक है अब सबने सुन लिया होगा मेरा उस बहुत्रोलके सब्सक्राइब एक्से चलना थिक करना है कैसे एंप्र इंसर करने तो डोंट यह थर्ड दूनॉट है जो यह मोटी मोटी बाते बता रहा हूं सारा कुछ तो यह को आप परफेक्शन नहीं ला सकते हैं लेकिन यह जो मोटी मोटी बाते हैं विच्छ विल कॉंस्टीट ऑफ ब्लंडर एट शुड नॉट हैपन इन इंटर्वू नेक्स्ट इस एक नेवर फ सब्सक्राइब नहीं हो रही है कोई विन डूस गेम नहीं हो रही है तो आप प्लेटली कहोगे कि सर एस पर माइं इंफ्रमेशन इट इस लोएस्ट अगर फिर मेंबर कहता आपको नहीं आप गलत बोल रहे हूं सर देट वाज माइंफ्रमेशन इस पर फिर में रॉंग इस टेंड करेक्टेड अर्गुमेंट में निफस्ट ना ये वह चेक करते कल को आप यूपीए से का इंट्रूब्य दे सकते हो तो वही क्वालिटी रखने में कोई नुकसान नहीं है तो अगर कोई बोर्ट किसी बुद्धे पर आपकी आर्गुमे यह बार ऐसा हुआ कि बच्चे जो है वह आर्गुमेंट में फस गए और नंबर अपने खो दिए में चाहे वह ठीकी थे बच्चे लेकिन फिर भी कोई विन लूज गेम नहीं है विरुक्रेट को सिचुएशन को हैंडल करना आना चाहिए अगर सीनियर कहता है कि बाहर रात अगले दिन आप एक घंटे बार चठी आजएगे आपके पास कि आपने यह किया था इसके एक्स्वानेशन हो दरा तो आपको रात को भी दिन में तरह नहीं नदर आने लग जाएंगे फिर आपको क्या दो बाते कहने है पहली बार कि सर एस पर मैं अंडरस्टेंग और एस पर मैं इस एक्ट विद में मेरे पास यही नॉलिश्टी उसकी कोदिं में नहीं नहीं बताएंगे अगर को कहने है आप गलत हो कि सर if I am wrong then I stand corrected काम खत्म नंबर आपके पूरे वह यही क्वालिटी चाते हैं आप से कि आपको हैंडल करना आजाए अपने सीमियर को अपने से बड़े व्यक्टी को अजिकर थर्ड नेक्स्ट इस टोंट भी इरिटेट आपने किसी भी बात से इरिटेट नहीं होना बोट की मेजर इरिटेशन पॉइंट्स क्या होते हैं आप से बहुत सेक्ट्वल कुछन पूछने लग गए आप अंदर से इरिटेट हो जाते हैं आप ने इरिटेट नहीं होना है आपने उस चीज़ को पॉजिटिव लेना है कि ठीक है यार दिस दा मुवमेंट इस इसमें अच्छा परफॉर्म कर जाएंगे तो मुझे क्या मिल जाएगा जो पूछना तो पूछना है उस पर मेरा कंट्रोल तो है नहीं है अब कुछ मेंबर बड़े पूछन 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 लगए आप इरिटेट मत हो सिंप्ली हर कुछन को इंड़ी देखो आता है नहीं आता जैसे मैंने बताया है ओन्रेवल एक्जिट मारो निकलो आगे आगे चलते जाओ कामली नहीं आता कहते जाओ सर आइम नाट अवेर बाउट इस चाहे पांस कुछन हो जाएं दस कुछन हो जाएं गवरना नहीं है न इस आपको बढ़ा कुछ नहीं आते आपको आपको एक रूड रिमार्स दे दें तुम्हारा मेंस कैसे हो गया नकल मारी थी क्या ऐसा तो कहते निया लेकिन एक दो इंट्रू में ऐसा भी बोला उन्होंने इन अवर लास्ट ट्विंटी एर्स आप एक्स्पिरियंस तो ऐसा इस अपने बोल गया बोड कि तुम्हारा तुम्हारा नकल मार के भी पर दिया था कि आपको इतना पी नहीं पता अपकी तो प्रपरेशन बिलकुल नहीं है इन्टू देने आगे ओ आप तो आप ये चक करने के लिए बोलते हैं कि बंदा इरिटे होता है नहीं होता तो आप लेकिन आपने वह बात खा गए आपने वह बात खा गये जो उसने रीट रिमार्क किया आपने कहा उस मुद्दे पर बात करो तो एक पूछा था जिसके रिएक्शन में बौर्ड ने कहा कि तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता तुम्हारा मेंस कैसी हो गया है इसका अंसर क्य अब चार साल सी त्यारी कर तो मैं तीन साल सी कर रहो इसका मतलब गलत लोकस्ट परकाड़ लोकस्ट पकड़ना उसनगा पूछा था उसको है चैनल पूस्ट्थ तो कुछा था उसको अंशर करना उसको खाई जाना आप ने जो ने मार्क के है ठीक है ना समझागी बात यह क्लियर है अभी तक जो मैंने पॉइंट्स बताएं इसमें किसी ने पूछन पूछना कोई यह बड़ी आपको शानती देगी इंट्रू के अंदर यह बात है थोड़ा सा जो मौक इंट्रू आप दे रहे हैं उसमें भी प्रक्रिक्स करो यह चीजें तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा अपने अंदर अंदर फील होगा कि यह साइज आइज एंडल एन इस सिचुए आपके अपने नीचे हाथ रखने है थोड़ा बहुत ऐसे हो गया ड़न मैटर लेकिन उपर नहीं उनको दिखने हैं आपके बात होती है अबनॉर्मल लेग मूमेंट हम पैट टांग लाते जा रहे हैं उससे पूरी बाड़ी हिल रही है या कई बर आपके आपके बात होती ह ऐसे कंधे हो गए ऐसे हिलने लग गए तो थोड़ा सा अपने आपको ना अब्जर करो वाइल गिविंग मॉक्त कि मेरे अंदर कोई अबनॉर्मल बाड़ी मूमेंट तो नहीं है हाँ मेरा काम क्या है कि आप मेरे को मॉक्त होगे तो आई विल अब्जर्व आपकी बाड़ी लेंग्विज में कहीं कोई ऐसा कोई पॉइंट तो नहीं है जिससे थोड़ा सा और लग रहा है जो अना तो एबनॉर्मल बाड़ी मूमेंट शुड नाट भी दिया उससे थोड़ा सा नेगेटिविटी आती है और लगता है कि आप जैसे बार बार आ उपर ही दिखे जा र इनकेस आप में से किसी को लगे कि मेरी कोई ऐसी है और वो ठीक नहीं हो पारी देन यू किन कंसल्ट रहा है जैसे आप को जब एंटर करना है तो आप विशिम करोगे तो यह और विए तो दो प्रॉपर और और ओडिबल विश लिवर हमें इंडिया में क्या है कि वी आर यह वी डॉन्ट विश प्रॉपर ली वाने वारी बॉडि में विश लगती है जह हम किसी टीजर को रिष्प करते हैं पूरी बॉडि विश लगती है लेकिन हम मुह से ज़धा नहीं बोलते है लेकिन यह जो इंटर्वू है यहां पर बॉड़ी से नहीं है आपको प्रॉपर औ मतलब पहले आप सेंटर में चेरमैन बैठा उसको विश्क करोगे या मैडम बैठे लुण सर गुण मानिंग मैडम इसको बोलते हैं त्री टू फाइव शूरूल यह मेरा है इससे क्या कि आप अच्छा एक प्रेजेंट करते हो और सारे मेंबर आपको कि एक वो करते हैं कि अधरवाइस तो एडवांस हमारी विशिंग टेक्निक्स हैं अब वह में क्या अप्लाई करनी है सपोज आप एंटर करें आपने विश किया एक मेंबर आपको देखानी मेंबर ने आप अपना कुछ काम करता जा रहा है आपने विश भी किया उसने फिर भ और आपको चक करने के लिए करता है वह अग बाते हैं तो अब हमें ध्यान रखना होता है कि यार उस मेंबर ने विश मेरी एक्सप्ट नहीं करी अभी उसने अक्नॉलिज नहीं करी है तो सब्सक्राइब इंटरू चल रहा है तो एड़ टाइम आप फॉस्त आई कॉंटेक् अब रहा हलका सा विश कर पाए तो आपके नंबर ऐसी लग्या है तो आपके नंबर वैसे ही लग्या है तो आपके लिएक्स कॉलिटी कि बंदने ध्यान रखा कि यहाँ इस से मेरी विश नहीं हुए एक्सचेंज और जब फिर्स आइक कोंटेक्ट उनसे हुआ तो आपने विष्ट करी, नहीं इंटरप्शन क्यों है, इससे कर सी, तब भी, तब भी, विष्ट करना प्राइमरी है, जब आप ऐसी फॉर्मल सिट्विशन में, अमना ऐसा, I will not expect this thing है, यह तो मैंने क्रॉस्स आपको बता दिया, यह थोड़ा हायर लेवल टेक्निक्स है, यह हायर लेवल ओफ ट्रेनिंग है, विच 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 इन इंटरव्यू, ठीक है, नेक्स पॉइंट जो मैं को फील हो रहा है, जब मैं मौक इंट्रू ले रहा हूं, यूज लेंग्वेज as convenient to you, लेको लेंग्वेज आप वही उस करें जो आपको convenient है, सब्सक्राइब हो लेकिन बोर्ड अगर हिंदी में question पूछता है, यूज आपको हिंदी में ही आंसर करना है, याद रखिये बात, यह हर individual हर candidate मतलब maximum candidate सी गलती कर रहे हैं, I am asking in Hindi and you are continuing in English, please practice करें घर में, अपने म under count होगा कि member ने आप से Hindi में question पूछा है और आप English में answer कर दें, आपको Hindi में answer करना है, रिमेंबर हिंदी भी एक functional Hindi की बात हो रही है, यहाँ पे English type में not pure Hindi, वो everybody जो बोल चाल की भाशा है हमने उसी भाशा में answer करना है, या बहुत consciously ध्यान दें खासकर जो बच्चे जिन बच करने की, they should check themselves, इसके साथ ही में एक और cross reference यहां बताना चाहूंगा, keep your answers short and simple, अपने answers को short and simple रखिये, बहुत ज्यादा complex answer मत दें, बहुत ज्यादा philosophical answer मत दें, वैसा answer दें, जो अनना state public service commission के members, जो panel वहाँ बैठा होगा, वो समझ पाएं, जो स्टेट लेवल की commissions के committees हैं या जो boards हैं वो बड़े heterogeneous होती हैं, एक तरफ तो वो member होगा जो बहुत learned है, और दूसरी तरफ ऐसा member भी हो सकता है, जिसने simple graduation करी है, जिसका intellectual level उत्रा नहीं है, तो आपको sense करना है कि जो member question पूछ रहा है, उसको किस भाशा में समझ आएगा, कितना level of intricacy उसमें डालनी है, यह बहुत अच्छी quality है, जिससे आप अपने number बढ़ा सकते हैं, because ultimately the whole board has to be taken together, you have to create a positive environment in the board towards you, अपनी तरफ आपको positivity बनानी है, बोर्ट के अंगर, तो ultimately थोड़ा सा यही बात होती है कि आपको ध्यान रखना होता है, कि वाइल answering कि इसको कितना समझ आजाएगा, उतना ही depth में answer करता है, पोशिश करनी है अपनी तरफ से, तो यह basically आपको ध् important factor, अगर कोई member English Hindi में पूछ रहा है और आप English अपनी लगाई जा रहे हो, तो इस विल भी कॉंसिट्यूटिंग ऑफ ब्रेंडर हो जाएगा, आप विश करना ही भूल गये, किसी में आपने अंदर गए विशी करना भूल गया, ऐसा भी बच्चों के साथ हो जाता है, नॉर सब्सक्राइब करना है, तो आपने उठते वो बोला, थैंक यू सर, थैंक यू सर, वोई 3-5, थैंक यू मैम, उठे, थैंक यू मैम, अगर वो मॉर्निंग गया, तो अगें यू करना है, तो अगें यू से गूद मॉर्निंग सर, जैसे मेरा 3 step back rule है, एक और, कुछ मेरी टे स्टेट में बहुत काम आती है चीजी है, लेकिन अगर आप कर पाएं तो, जैसे बोर्ड ने आपको बोला कि, थैंक यू सर, थैंक यू, आपने थैंक बोला, उठे, आपने विश्क किया, तो एक ही दम, डोंट टर्न और बैक, तो बोर्स बोर्ड इमिडेटली, दो या ती लेकिन जो मैं यहां लिस्ट डाउन करते जा रहा हूं, यह पीपिटी आपको लेक्टर के साथ अटेश्ट रहेगी, तो आप पीपिटी डाउनलोड करके अपने पास यह पॉंट लेक्ट सकते हैं, यह गलतियां तो डेफिनेटली नहीं करनी है, नेक्स्ट चलें, नेक्स् मतलब, while answering you have to maintain eye contact, इसमें होता क्या कही है कि candidates are not comfortable in maintaining eye contact, तो वो question पूचे है, सपोज आप question पूचे है मैंसे, anybody ask question, कुछ भी question पूच्छा आप, आप कुछे है क्या कुछा है है, मैं नेम इस प्रवीन बंसल आई सी माइस सी मैसल्फ एज इस सिवल सर्वेंट इन नेक्स्ट फाइए इस सर्विंग दे स्टेट अफ रहा है इतना लग रहा है यह नॉर्मल है बच्चे जो है यह आम मेरे पास भी आके बैच्टे तो उपर देख रहे होते हैं कई बार लेकिन आप सुचो कि अब आप कैमरे में मुझे देख रहे हो कितना लग रहा है आपको तो बोर्ड भी आपको देख रहा कितना लगेगा यह उपर देख रहे हैं तो आपको आई कॉंटेक्ट बोर्ड के साथ मेंटेंड करना है प्राइमरेली विद दा मेंबर जिसमें कुर्शन भी देख सकते हो नमबर एक अब आपको सर हमें तो प्रॉब्लम में बड़ी आई कॉंटेक्ट मिंटेंड करने में मिरसे तो होता ही नहीं है मैं आपको दो अल्टेनेटिव देता हूं ध्यान से सुनना इस बात को लेकिन इसको बिल्कुल आखे बंद करके दिमाग बंद कर करवाना है कि आपको मैं दो एक खम शॉट ट्रम टेक्निक्स देते हैं अगर आई कॉंटेक्ट आप नहीं मेंटेन करें आप एक तो तो समझे लीजिए कि अगर आप उपर देखोगे तो गए आप तो फरस्ट एप आप आई कॉंटेंट नहीं मेंटेनिंग कर से छोड़ द देखो लिए बहुत प्रैक्टिकल चीज़ आप इन दोनों के बीच में देखो यह तो यह हो गया आप किसी की तरफ नहीं देख रहे हैं ना बीच बीच में हलका सा थो आई ऑल मोमेंट हो जाता है आपको असर यह भी पॉसिबल नहीं मेरे लिए मैं तो यह नहीं कर सकता है उसके लिए दूसरा टेक्निक यह है कि आप टेबल के ऊपर टेबल के ऊपर किसी चीज को फोकस बना लो कोई ग्लास पढ़ा है कोई पैड पढ़ा है कोई पैन पढ़ा है आप उसको देखते हुए अंसर कर लो यह लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं करना है कि उनकी लाइन आफ साइ लिए उसको देख लो ऐसे करके वह भी फिर भी नॉर्मल माना जाता है वह फिर देमेज इस मुनिम्मम विद गाइट मुनिम्म डेमेग है उसके साथ है अंजिए कि मेरे पास सलूशन क्या हो और भाई पहले तो पहला प्रेशन तो यह यह ना कि आई कॉंटेक्ट मेंटेन करना है यह तो उसकेस में अगर आई कॉंटेक्ट आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो पहले तो कोशिश करो कि आई कॉंटेक्ट मेंटेन करो आप सपोस्थ आपने 26 जनवर तक आपका नहीं आई कॉंटेक्ट मेंटेन हो रहा और फिर क्या करोगे आप उपर ही देख रहे हो 1 subscribe that is only as an abnormal situation remember as an abnormal situation right next is now present yourself as a charming personality. चहरं पे एक हलकी सी स्माल रहनी चहिया बाल आंशुरीगिए लिया देपन देखेन अपन दे कॉस्टेटरीए देके ओर सेरियस आपका फेस नहीं हो ना चहिया मतलब ऐसा भी नहीं कि भई अगेन it all depends upon your personality अब कई बच्चे मैंने देखे हैं ऐसे कि जिनका फेस naturally their personality is serious वो smile करी नहीं पाते कोई भात नहीं don't try to stress yourself लेकिन as a matter of strategy if suppose you present yourself as a charming personality कि हलकी से smile रहने चाहिए कि आप से सपोज बयोटा की question पूछ रहे हैं आप से क्यों एच्छिस बनना चाहते हो तो हलकी से smile रखो लेकिन अगर को serious question आ जाता है कि sex ratio की problem के आ गया crime की problem पे आ गया drug addiction की problem पे आ गया question then you have to maintain a serious posture तब smile नहीं करना है तो अपने को एक as a charming personality आपको present करने की कोशिश करनी कहिए over serious या over joyful नहीं होना है आपको यह नहीं हर question पे हसे जा रहे हो smile करी जा रहे हो ब्रॉड एक charming look देनी है बस उसको देखने के लिए आप जो मॉक इंट्रू दे रहे हो उसकी recording link आपके पास आ रहा है अपने आपको observe करो कि आप ठीक लग रहे हो क्या लेकिन अपनी personality को overdue stress नहीं करना है अगर आप नहीं smile कर पा रहे हो घबराना नहीं है उससे कोई इतना बड़ा फरक नहीं बढ़ जाने वाला कि नंबर को आपके बहुत वेरी कर जाएंगे आप इस चक्कर में कि मैं smile करूँ smile करूँ कहीं artificial ना हो जाना जो मौक मुझे दे रहे हैं आई विल पॉइंट आउट अगर मुझे कुछ अबनॉर्मल लगेगा अधर्वाइट सोके अधर्वाइट सोके तो यह यह कुछ बाते थी जो डूजन डूनॉट्स की विच आई वांटे तो शेर विडियो कि जो ब्लेंडर नहूं बाते और ब जो है ध्यान रखना है बिलकुल यह करना है मुझे यह नहीं करना है बड़ा बहुत क्लियर केरफुली ध्यान लखना है हां जी पुच्छे बाती है पुच्छा बड़ा है बड़ा यह करना है करे जो है वे इंग्लीच वार्ण बयए नहीं कोही प्रब्लम है लैंग्वेच नहीं कोही प्रब्लम है लैंग्वेच इस नॉट आ बेरिए और दिमाग में रखना नहीं है यह बात क्योंकि बॉर्ड इस वे कि भी जो आपको लेंग्विज अब उसमें बोलिये वहां पर कि आपको जिस लेंग्विज में बोल इंटू देना आप उसी लेंग्विज में कोई दिक्कत नहीं है और किसी के मन में दावत है फ्लीज कुछ लिजा कुछ पी अच्छी नहीं हमने यही कहना कि सर बात कि एस दूदिशल मतर और एपने खना इंटू अधू information to give any opinion on that and the due process of law will take its own course. किसी भी ऐसे legal matter में ये interview I remember, किसी भी ऐसे legal matter में अपनी judgment नि देनी शुरू कर दनी, if a matter is subjudice. ये भी ए quality check की जाती है कि आप कही excessive तो नहीं बोलते है, कि आप अपनी judgment देने में महेर हो, ये चल रहा है Supreme Court में, High Court में और आप अपनी judgment दे रहे हो, you are appearing for a interview of a bureaucrat, चाहे आपका अपना opinion है भी तब भी आप interview के अंदर वो opinion नहीं दे सकते. आपका कौन सा सीम फेवरेट है, जो पीछे सीम रहे है हराना में आपका फेवरेट कौन है, definitely आप से ये नहीं पूछेंगे कि बंसी लाल ने क्या किया या चुटाला साब ने क्या किया या और लोगों ने क्या किया ये नहीं पूछेंगे, ये पूछेंगे पहले तो आप से आपको ड्रैक करने के लिए कि अच्छा बताओ, CM आपका फेवरेट कौन सा सीम है, क्या आंसर करोगे ये इसका, बोलो, वो ये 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 फेवरेट सीम है, आपका नाम के आपको न बोल रहे हैं, निया, आपने ठीक बोला है, लेकिन देखो, मैं इसी बात को अगर मैं डिफरेंटली बोलू, आपने सुना नियाने क्या बोले न, आपने स्टाट किया सर, क्या, कि सर, I am not, आपने, तो देखो, मैं इसको क्यों को कैसे आंसर कुगा, इहां सा सुनना आप देखो, सर, the office of chief minister is very important provision, and it is occupied by a person who is the representative officer, perhaps all the CMs which have been there, they have done their best holding this and worked for the development of state, and I think sir, it will be highly inappropriate for me to choose any, एक बात, फिल करीया, आपने बात फरक क्या है, हाँ, येस, क्या बात है, एक्सिलेंट निया, आपने पक्रड़ ली बात, ये है positive answer, जो आपने दिया था, उसमें हलके से negativity आ रहे थे, आप ऐसा आ रहा था कि question से दूर भाग रहे हो आप, तो ये अगर कभी भी जोर लगा लो, आपने चूजनी करना सी एम, जिसने कर दिया, वो खाई में गिरा, जैसे पिछली बार हरेना का जब इंट्रू चल रहा था, तब ये नहीं, पंजाब का चल रहा था, तो election चल रहे थे, मैं आपको example देता हूँ, आगे भी election आने वाले हैं, तो आप state level पर ये tendency हो गई है, ऐसे question पूछने लगे हैं, एक time पर नहीं पूछते थे, कि अच्छा बताओ जी अगले election में, जैसे हरणा में election होंगे, या center government, आपको क्या लगता कौन सी पाटर जीतेगी, मैं आप से question पूछा हूँ कि आप बताओ जी कौन सी center में कौन सी बीजएपी विल्स बीजएपी form the government अगेन, जैसे आज controversy question हमने एक तुरू में discuss किया, उसका reservation का, जो मेरे से question पूछा गया था, मेरे phone पे, लोगोंने पूछा था, तो मैंने का था, मैं phone पे, मैं class में discuss हुआ, उसी तरह से एक और मैं आप से question पूछता हूँ कि which party will form the government, यह पूछा गया है question, और कई लोगों से पूछा गया है, तो क्या answer करोगे इसका? आप क्यों decide करोगी, आप क्यों हो तो decide करने वाले यही तो अच्छा वोगे ठीक है, आप अपनी present knowledge के हिसाब से you just tell, अब आप पताओ क्या answer करोगे, जो आपने एक बार knowledge कर लिए कि हमें बताऊंगी, लेकिन मैं सोच के बताऊंगी, मैं आपको कह रहा हूँ कि as per your present knowledge की जो इसने काम किया, उसके बैसे बताओ कौन जीतेगा, अब बताओ क्या, अब आपके आपके उपर compulsion आगी बताने के लिए, आना फाजगे ना, Sir, India is a democratic country, right, and Sir, there are number of political parties, and whichever political party will do the best work, I think that party should win, should win, will win, should win, अच्छा कौन सी पार्टी किसने अच्छा काम किया है, Sir, I think it is not for me to say that which party is going to win or lose, I left it to the judgment of the people, आप पुछो मैं से फशाओ मुझे, जैसे फशाना चाहते हो, लेकिन अगर आपके मुँसे निकल गया BJP, आपके मुँसे निकल गया Congress, आपके मुँसे निकल गया आप गए, नंबर वहीं आपके उड़ गए, और वो चाहते भी नहीं कि आप कुछो, आपकी अवाज क्लियर नहीं है, पुड़ा साथ धीरे बोलो जाता हो, देखें उससे करके, पुलिटिकल नुट्रिलिटी और आपके मुँसे निकल गया जूरत होता है, पुलिटिकल नुट्रिलिटी अड़, अगर नहीं, अगला मैंने आप से कुछन पूछूंगा, अच्छा, कि अच्छा, आपके पुलिटिकल बॉसे आपको कुछ गलत करने के लिए कहते हैं, विच इस लिगली नॉट राइट, वट विल दू, यह मैं करूंगा अगले एक लेक्ट्चर में, सिच्वेशन बेस्ट कॉस्टन में, I will discuss this thing, यह आम कॉस्टन है जो पूछ लिया जाता है, स्टेट लेवल इंट्रूज में भी और UPSC में भी, इफ यह प्रस्राइस तो सम्थिंग रॉंग, यह प्रस्राइस तो सम्थिंग रॉंग, तो जादा ठीक है आंसर आपके गलत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक उसको कृफ्स एंड शॉट रखें तो बैटर है, कि सर ठीक इंडिया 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 देमोग्राइक कंफरी देर अंबर फुलिटिक पार्टिस और जो पार्टी सबसे अच्छा करती है, उसको जीतना चाहिए, बास यह जीतना चाहिए, यह बहुत बड़ी आपने गाथा बोल दी, अगर वो कहा नहीं एक चूज करो, न कुछ पाइदा हुआ कंफर्स को, आपको उसे बाहर निकलना चाहिए, यह sir, for the past few months this yatra is going on and I think it is a very good learning experience for Congress and they are trying to build up on their lost reputation and because factually Congress has lost in various state governments and so let us see sir what benefit they can accrue from it. यह diplomatic होते हैं, बड़े typical question होते हैं, यह इनसे बाहर निकलना, तभी मैं discuss कर रहा हूं यह, जो आपने देखिए, अगर आपको पता लग भी जाए, तब भी जानने की कोशिश नहीं करनी है, it is damaging. मैं आपको एक बात बता रहा हूं, it is understand it very carefully, आप अगर excessively board के members की background के बारे में जानना चाहेंगे, कोई मुश्किल नहीं है, आज कल किसी भी HPSC member की background जानना, it's a matter of, मतलब few minutes, आप जान सकते हैं, क्या उसमें graduation करी, क्या post graduation करी, क्या काम करे, जन्दगी में, कोई बड़ी बात नहीं है, it is a very small matter, sit on the computer, you can find out within seconds की यह बंदे की history क्या है, लेकिन इतना मैं बता दूँ, सही जो लोग हैं वो आपको suggest कर सकते हैं कि जो board member की background और उसके according आप त्यारी करो, वो बहुत naive suggestion है, हैना कोई भी sensible बंदा जो जानता है commissions के interview पो, UPSC को, वो कभी आपको suggest यह नहीं करे, it can be populist, यह बड़ी populist सी चीज़ आपको लग सकती है, लेकिन यह damaging है, मैं यह नहीं कर सकता, क्योंकि जब moment आपको पता लगता किसी की background, you develop a bias, आपके answer automatically biased हो जाते हैं, और interview के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई member अपनी background के according पूछे, बायरटा आपका उसके सामने है, उसने आपके बायरटा को देख की question पूछे, प्लीज ऐसा आप बिलकुल ना करें कि आप मन में एक bias लेके interview में जाएं, और suppose बो कुछ ना पूछे, अब आपके मन में बा मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए, बाक्या आपकी मर्जी है, but I don't suggest कि ऐसा कोई काम आप करें, UPSC में भी मैं same suggest करता हूं, I am very much against it, तो मैं lecture भी ऐसा conduct नहीं करता कभी भी कोई, otherwise कोई मुश्किल नहीं मिर ली lecture and it can be very populist lecture also, but actually it harms you and it has harmed people, in last 20, 25 years I have seen it has harmed people, और तो हमें हाम कर मैंने इंटरू में, I have given 4 UPSC interviews, मुझे हम कर प्रिपा है, हमारे टाइम पे तो ना कोई internet सा ना कुष्टा हम तो फिर भी खोद निकालते थे कि हाँ, यह member है, अब किस्टना सारे member हैं वहाँ पे, आपके board में कौन सा member आया नहीं आया, आपके board में कोई और बैठ गया, आपक stress and that creates a disturbance in your brain, उससे कोई फरकनी पढ़ जाने वाला, ठीक है, एनी अदर कॉश्टन, नहीं नहीं यार, इतना micro-image और टाइम ही नहीं है, अगर टाइम होता तो definitely मोटी मोटी district की बाते हैं कि भी यह district में क्या चीज, what for your district is famous for, कुछ खास बाते होंगी, कोई आपके district में tourism places है, कोई archaeological place है, या आपके district का है, कोई food famous है, क्यों cultural aspects famous है, वो आपको पता होना चाहिए, district का नाम कैसे पढ़ा या आपके district की यह problems है है, खास, आपके district में DC कौन है, 50 commissioner कौन है, SDM कौन है, आपके अलाग्टे से MLA कौन है, MP कौन है, यह पता होने चाहिए नाम सारे, बस इतना सा पता हो, उसके आगे कोई सब्सक्राइब करने की अभी कोशिश मात करो, first things first, अगर आपको किसी भी अपने question के उपर doubt है, कि यह this question में, I am not satisfied with, remember one thing, listen to me very carefully, किसी भी question में, चाहे वो सब्सक्राइब का है, चाहे वो हरेना का है, चाहे वो आपके academic background का है, अगर आपको लगता है कि I am not satisfied with that question answer, तो अब वो आप मुझे भीजो, वो answer, आप मुझे भीजो, देखो, मैं आप से request करूँगा, एक first step पे तो आप phone पे पुछो, क्योंकि I am taking so many mocks, फिर आपके सारे personal question bank मैं ही बना रहा हूँ, तो time ही नहीं बसता है, परसनल नहीं मिलने का, हाँ, लेकिन अगर मुझे लगेगा, आपको लगेगा कि नहीं एक meeting जुरूरत है, विल fix, अगर आपकी phone पे रिमूव हो गई बात voice message से, तब क्या दिक्कत है, या आप जब mock के लिए होगे, mock के बाद आप मेरे से पूछ सकते हो, तो ऐसा है कि time है, सरा है बिल्कुल भी है, हाँ, कह तो यही रहे है, रोल नुम्बर वाइस चलेंगे, हाँ, जी, हाँ, वो तो और नहीं है, आप डिस्रिप्शन में जाईए, वहां कोर्स लिंक लगा हुए, यूटूब पे जाएंगे, आपको कोर्स लिंक मिल जाएंगे, उस कोर्स में स यहीं से टाइम नहीं है हमार पास एक मिनिट का टाइम नहीं है और आई डोंट देखो मैं मेरी स्ट्रेटीजी बहुत दियर है आप सारे धिएन से सुन लो मैं यह आँ वरी कंजर्वेटिव अबॉट इंटरव्यू आप इसको मेरी स्टेंट क्या विक्निस क्या लो विकास इ मैं I owe our responsibility towards you जो मैं सुझेशन देता हूं मुझे यह सोच कि आपको सुझेशन देना है कि आपका इंटूरू तीस एक दो तीन चार में आ जाएगा सुझेशन दूंगा जो आपके लिए डैमेजिंग नहीं होगा और आपको भी ध्यान रखना है जो भी मौक देना आपको एक बार देख लेना है कि वैदर यह ठीक है या एक इंडूज़ ठीक है एक सुझेशन देने के लिए सुझेशन दे रहे हैं वस यूपी एसी के अंदर यूपी एसी के अंदर हर साल इतना डैमेज होता है बच्चों का हमें संभालना मुश्किल हो जाता है कि आर्बिट्री सुझेशन मैं आपको एक्जांपल दे रहे हो सुझेशन कैसे होते हैं आपकी अवाद तेज है आप बहुत फास्ट बोलते हैं लो बोलो आप थोड़ा होता एक बहुत बड़ी बात है जो नेर्मल आपका स्टाइल होता वैसी बोलते हो और आपको वैसी बोलना है ने तो आपको फॉट्ट प्रोसेस हिंटर कर जाएगा और आप आंसर भी दे पाओगे वहां पर आपका यह ध्यान में रहेगा मैं ठीक बोल रहो मैं ठीक बोल र तो इसलिए थोड़ा ध्यान से इतना घबराना भी थे थोड़ा ध्यान से बस अजी हाँ बिल्कुल कर सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है बाद में मिल जाएगी पहले मिल जाएगी दर्वन में तो आपको कमिशन से ही पूछना पड़ेगा देखिए क्योंकि अब यह नया इस बार इंटरू कैसे लेते हैं तो बहुत सीक्रेसी रखी हुए नोड़े नॉर्मली कोई नहीं होती देनी होती है ठीक है आपकी इंटरू हो गया इंटरू से कोई तालूक नहीं होना चाहिए वह बाद में भी आप सम्मिट कर सकते हो डिजन मैटर सब्जेक्ट टू अनोसी हो जाता है अधरवाई शायद पूछा ही ना वह अब यह नॉर्मली इंटरू के टाइम पर फिल कराते हैं वह जब वहां जाते हो कराते हैं लेकिन कुछ पहले इंट्रूइज हुए हैं अच्पेसी में वहां पर उन्होंने कोई कराया नहीं है लेटस सी क्या होता है आपको थोड़ा स हुआ कर दो कई रहेंगा वह तो फॉछ जोगा वह फॉर्म फॉदी चूज़ जोगा लेकिन उसफाम में आपकी हबीज या और जॉब डिटेल्स ये वह सब अभी न वो वो मेभी आपको फॉर्म भरवाएं जिसमें वो डिटेल्स हों अगर नहीं भी भरवाएंगे तो देवे आस्क यूदेर क्या कर रहे हो आप अभी कौन सी जॉब कर रहे हो आप तो कौन सी होबी आपकी तो वो तो तो त्यार करके जाने ही पड़ेगा तैट इस व कि अगर उन्होंने फॉर्म में नहीं भी भरवाया तो कि कि एनी अधर कॉर्ष्ण करते रही है आपको स्लॉट मिल जाए को ने कोई है अजिक हां मैं लूँगा एक सेक्शन मैं एक सेक्शन देखो अभी आपका सुचूशन बेस पर लूँगा यह जहां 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 ग्रे है जैसे अनला की प्रावलम्स है सेक्श रिश ओ कं क्यों है क्यों इंप्रूब हो रही है यह इस पर मैं लोगा एक हरना की प्रॉब्लम फे यह मुझे बढ़ बड़े अर्प बच्छे का अंसर प्रविंस नहीं था यह जिसका मुझे अंसर एक भी आवित तक कर पाया कि हरे नोग क्यों है एक किसी एक बच्चे का भी आंसर ठीक नहीं है और और सब यह सोचने कि हमारा ठीक है अर अधिर इर्र 커स्य ンटिया शॉ कि मेल पूर्छे इंडिया में वाई में तो हर आनमें ऐसी क्या भी हौस बात होगी Thanks, God कहां तरक्कीर नहीं हूई मैं करूंगा है घे अगरी कल्चर तो भहुत सारी सुसाइटी रहे कोई बात नी कोई बात नी को इतनी बड़ी बात नहीं है लेकिन यह प्रिशाइस आंसर मैं आपको दूंगा कि हाँ जिससे आप अट लिस्ट वह कर सको ना मैनेज कर सको इसको और नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं इतना टाइम ही नहीं होना आपके पास क्या बात कर रहे हैं अगर यह चीज़े में टेन कर गए तो आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे जो मैं यह बता रहा हूं आपको यह मेंटेन कर गए पोस्चरल यह वो यह यह लेटेंट लेवल पर आपको नंबर दिलवाएंगे चीजें कि ब्लेंडर नहीं हुआ कोई ठीक है गए और साफसुतर आगए बाहर अब यह तो आपको नहीं पता क्या कोशन पूछने आता होगा नहीं आता होगा बस यह प्यर्ण्सिब does में टेन करने हैं अपनी त्यारी करने हैं कि हमाट इस वाट यो पास्ट कहरा है यह अगर आपको वह बाते मता यह यह ओना हूने है है आपको सारी अब anunci highlight हे लेकिंवह नहीं पता जो पता होनी होना चयो यह Olympi आप उसको इम्यडिटली अगनॉलिज करो आपने आंसर दिया गलत ठीक है आपको दो तिन कॉश्टिन के बाद याद आया या आपको लगा कि आपने गलत आंसर दे दिया था आप आइ मने आड आавать आत करोचे काथए रहर आपको को डठीक हांगा किया इस एने पेलले गलती करदी आप सुर आप उसको मैने पहले गलत आपको बाद इनित आंसर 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 फ्रिक नव सक्ति ने वाने रवंक्याओ हैкиеतलने गेल यालतिकी औरर णिया लेकिन अक्नॉलेज करना जरूरी है इनकेस सब्सक्राइब का कॉंटेक्स ची नहीं बन रहा तो चुप रहा हो हां लेकिन अगर कोई बोर्ड मेंबर पॉंट आट कर दे कि आपने वह आंसर किया था वो ठीक नहीं था तो आपने थोड़ा सो सोच नहीं पार्डन में sir I also do think that and I seek your pardon for that I was wrong like politely जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो आप इतना समद्ली जे इंट्रू इस गों तो भी वेरी क्रिस्ट से इंट्रव्यू तो गिव दें दो ऑपर सुन्टी तो आपको दू बता दू है ना आपका आंसर जो है ना बड़ा क्रिप्स होना चाहिए जो पुछा गया वही की आंसर करना है मैंने आप से पुछा वट आर्योर स्रेंट्स आपने कहा आएं हाट वर्किंग आएं सिंसियर और आई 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 तिंक और माई फैमिली और संट इंट्रू इंट्रू अब यह नहीं है कि आप पहले मैं हाट वर्किंग वहूं उसका एक्समेंशन देने लग सुचिया अरे भाई तीम कोलिटि पुछिया तीम स्रेंग बता दी, let them ask further question. आप से मैने पुचा वटा साथ three social problems of हरह ना, आप पहले बोलतो sir, first problem is the relatively low status of women and specific issues like sex ratio and all. Secondly sir, I think migration problems are there and third is increased unemployment across different sections of population, thus above many sex ratio, आप उसका आपने बोलने लग गए एक ली प्रॉब्रम के ऊपर आपने बोलने लग गए तो ऐसा नहीं करना आपको आंसर बड़ा क्रिप्स देना है एंड गिब दम दॉपर्टुन्टी टू आस्क मैक्सिमन कॉस्टिंस वांगे करें वह देख लेंगे फिर आपके इंट्रू में कि कैसे ठीक है ओके बाइबाए फिर कल मिलेंगे दोबारा हां जी लास को लास कुर्शन बस हां जी कि क्या करें है में झाल ऑफिरेंगे डिवाइष में पंजाब में पंजाब में यह सब्सक्राइव यह हो सकता है कि ऐसे वाब वबता तरनेंसी जदा इस रेंज में होसकती है आप अगल कि यहाँ नहीं होगे और यहां नहीं होगे यह हमने पूरा अनैलेसिस कि नाइसा पंजाब सारे मोई इंट्रूरूस का जो ऐसा नहीं होता तो आप किसी भी बायस से मत जाएं कि नहीं है इसी रेंज में इंट्रू नंबर मिलेंगे बस नो यह हमने फैक्चुल इंट्रू चार्ट है हमार पास पूरे हमने ड्रॉ करके देखें कि क्या रेंज इनका रेंज का मतलब क्या है बेसिकली कि आपका इंट्रू ठीक देको में तब ही मैं किया रहा हूं कि फस्तिंग फस्ति इतना पहले त्यार करना कि आप इस रेंज से निचे ना जाओ आप इस रेंज के आपर एंड पर रहो लेकिन अगर आपने ब्लेंडर कर दिया कोई विशी नहीं किया गलत विश कर दिया विभी गुड मॉर्निंग आप जाके वहां बोले गुड आप्टरूम सर और फिर आपको पता भी लगड़ा कि आपने गलती कर दी तो फिर आप डेफिनेटली कहने निचे जा सकते हो ना के अपने रेंड से ऊपर रहने हमें रेंड से नीचे नियाना है वाइं नॉट कमिटिंग अल्डी ब्लेंडर इसकड़ जयदा जो नॉलेज है वो यह नोट चेकिंग नॉलेज अट देर वह जाना चाहते हैं कि अगर आपको नहीं आता आप में दम है कहने का कि मुझे नहीं तो 20 percent marks are justified. अगर वो इस रेंज में सारे ही कर देंगे, फिर तो court में चलेंज हुआ जाएगा ना कि इंट्रू किस बात का, फिर इंट्रू ले के और रही हो आप, किके जी, चलिए, कल मिलेंगे फिर, we will meet again tomorrow, right, thank you very much, good day, bye-bye. ले बार प्रोफें, इंट वुशएु क्वर पिर दोफें, इंट्रू ढार किएभ़ों स्वाज़ क्लिएक्त्यों साही हो रही हो. झाल झाल